सबसे ज्यादा ठंड थी, बर्फ पड़ गई और लगभग काफी अंधेरा था और शाम साल की आखिरी शाम। इस ठंड और अंधेरे में सड़क पर एक गरीब छोटी लड़की चली गई, नंगे सिर और नग्न पैरों के साथ। जब वह घर से निकली तो उसके पास चप्पल थी, यह सच है, लेकिन उससे क्या फायदा। वे बहुत बड़ी चप्पलें थी जिन्हें उसकी मां ने अब तक पहना था। वे इतने बड़े थे और बेचारी छोटी चीज ने उन्हें खो दिया क्योंकि वह सड़क पर चली गई, क्योंकि दो गाड़ियां भयानक रूप से तेजी से लुढ़क गई। एक चप्पल कहीं नहीं मिली, दूसरे को एक अर्चिन ने पकड़ लिया था और वह उसके साथ भाग गया। उसने सोचा कि यह एक पालने के लिए पूंजी की तरह होगा जब उसे किसी न किसी
हमारा YouTube krishna rajput struggle channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।
दिन खुद बच्चे पैदा करने चाहिए। तो छोटी युवती अपने छोटे नग्न पैरों के साथ चली गई जो ठंड से काफी लाल और नीले थे। वह एक पुराने एप्रन में माचिस की एक मात्रा ले गई और उसने अपने हाथ में उनमें से एक बंडल पकड़ लिया। पूरे दिन किसी ने भी उसका कुछ नहीं खरीदा था, किसी ने उसे एक भी फार्थिंग नहीं दी थी। वह ठंड और भूख से कांपती हुई रेंगती हुई दोहक की एक बहुत ही तस्वीर, बेचारी छोटी चीज। बर्फ के गुच्छे उसके लंबे निष्पक्ष बालों को कवर करते थे जो उसकी गर्दन के चारों ओर सुंदर कर्ल में गिर जाते थे, लेकिन उस बारे में जाहिर है उसने एक बार भी नहीं सोचा था। सभी खिड़कियों से मोमबत्तियां चमक रही थी और यह भुना हुआ हंस की इतनी स्वादिष्ट गंध थी क्योंकि आप जानते हैं कि यह नए साल की पूर्व संध्या थी। हाँ, इसके बारे में उसने सोचा। दो घरों द्वारा बनाए गए एक कोने में, जिनमें से एक दूसरे की तुलना में अधिक उन्नत था, वह खुद बैठ गई और एक साथ दुबक गई। उसके छोटे छोटे पांव उसके करीब आ गए थे, लेकिन वह ठंडी और ठंडी हो गई थी और घर जाने के लिए उसने उद्यम नहीं किया क्योंकि उसने कोई माचिस नहीं बेची थी और वह पैसे का एक हिस्सा नहीं ला सकती थी। अपने पिता से उसे निश्चित रूप से वार मिलेगा और घर पर भी ठंड थी क्योंकि उसके ऊपर केवल छत थी जिसके माध्यम से हवा सीटी बजाती थी, भले ही सबसे बड़ी दरारें पुआल और लत्ता के साथ बंद हो गई थी। उसके नन्हे हाथ ठंड से लगभग सुन्न हो गए थे। आह, एक मैच उसे आराम की दुनिया दे सकता है अगर वह केवल बंडल से एक भी लेने की हिम्मत करती है, उसे दीवार के खिलाफ खींचती है और उसके द्वारा अपनी उंगलियों को गर्म करती है। उसने एक को बाहर निकाला। रिष्ट, यह कैसे धधक रहा था, यह कैसे जल गया। यह एक मोमबत्ती की तरह एक गर्म उज्जवल लौ थी क्योंकि उसने उस पर हाथ रखा था। यह एक अद्भुत प्रकाश था।
नन्ही युवती को ऐसा लग रहा था मानो वह लोहे के किसी बड़े चूल्हे के सामने बैठी हो, जिसके जले हुए पीतल के पैर और ऊपर पीतल का आभूषण था। आग ऐसे धन्य प्रभाव से जल गई, यह बहुत खुशी से गर्म हो गया। छोटी लड़की ने पहले ही उन्हें गर्म करने के लिए अपने पैरों को फैला दिया था, लेकिन छोटी लौ बुझ गई, स्टोव गायब हो गया, उसके हाथ में केवल जली हुई माचिस के अवशेष थे। उसने दीवार के खिलाफ एक और रगड़ा, यह उज्जवल रूप से जल गया, और जहां प्रकाश दीवार पर गिर गया, वहां दीवार एक घूंघट की तरह पारदर्शी हो गई, ताकि वह कमरे में देख सके। मेज पर एक बर्फसफेद मेजपोश फैला हुआ था, उस पर एक शानदार चीनी मिट्टी के बर्तन सेवा थी और भुना हुआ हंस सेब और सूखे प्लम की स्टफिंग के साथ प्रसिद्ध रूप से भाप बन रहा था। और जो देखने के लिए और भी अधिक पूंजी थी, वह यह थी कि हंस थाली से नीचे कूद गया, अपने स्तन में चाकू और कांटा लेकर फर्श पर घूमता रहा, जब तक कि वह गरीब छोटी लड़की के पास नहीं आ गया, जब माचिस की तीली चली गई और मोटी, ठंडी, नम दीवार के अलावा कुछ भी पीछे नहीं रह गया। उसने एक और माचिस जलाई। अब वह सबसे शानदार Christmas ट्री के नीचे बैठी थी। यह अभी भी बड़ा था और उस पेड़ से अधिक सजाया गया था जिसे उसने अमीर व्यापारी के घर में कांच के दरवाजे के माध्यम से देखा था। हरी शाखाओं पर हजारों रोशनी जल
हमारा YouTube krishna rajput struggle channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।
रही थी और उल्लासपूर्ण रंगीन चित्र, जैसे उसने दुकान खिड़कियों में देखा था, उसे नीचे देख रहे थे। नन्ही युवती ने अपने हाथ उनकी ओर बढ़ाए जब माचिस निकल गई। Christmas ट्री की रोशनी ऊंची और ऊंची उठती गई। उसने उन्हें अब स्वर्ग में सितारों के रूप में देखा। एक नीचे गिर गया और आग का एक लंबा निशान बन गया। कोई मर गया है, छोटी लड़की ने कहा, उसकी बूढ़ी दादी के लिए एकमात्र व्यक्ति जो उसे प्यार करता था और जो अब नहीं था, ने उससे कहा था कि जब एक तारा गिरता है तो एक आत्मा भगवान के पास चढ़ती है। उसने दीवार के खिलाफ एक और मैच खींचा। यह फिर से हल्का था और चमक में बूढ़ी दादी खड़ी थी, इतनी उज्जवल और उज्जवल, इतनी सौम्य और प्यार की ऐसी अभिव्यक्ति के साथ। दादी, छोटी चिल्लाई, मुझे अपने साथ ले चलो। जब माचिस जल जाती है तो आप चले जाते हैं, आप गर्म स्टोव की तरह गायब हो जाते हैं, स्वादिष्ट भुना हुआ हंस की तरह और शानदार Christmas ट्री की तरह। और उसने माचिस की माचिस की पूरी गठरी को जल्दी से दीवार पर रगड़ दिया, क्योंकि वह अपनी दादी को अपने पास रखने के बारे में पूरी तरह से सुनिश्चित होना चाहती थी। और माचिस ने इतनी शानदार रोशनी दी कि यह दोपहर की तुलना में उज्जवल था। पहले कभी भी दादी इतनी सुंदर और इतनी लंबी नहीं थी। उसने छोटी युवती को अपनी बाह पर ले लिया और दोनों चमक में और आनंद में इतने ऊंचे, इतने ऊंचे, और फिर ऊपर न तो ठंड, न भूख, न ही चिंतावे परमेश्वर के साथ थे।
लेकिन कोने में, भोर के ठंडे घंटे में, गरीब लड़की बैठी थी, गुलाबी गालों के साथ और मुस्कुराते हुए मुंह के साथ, दीवार के खिलाफ झुका पुराने साल की आखिरी शाम को मौत के लिए जमे हुए कठोर और कठोर बच्चे को अपने माचिस के साथ वहीं बैठा दिया, जिसमें से एक गठरी जल गई थी। वह खुद को गर्म करना चाहती थी, लोगों ने कहा। किसी को इस बात का जरा सा भी संदेह नहीं था कि उसने कितनी सुंदर चीजें देखी थी। किसी ने उस वैभव के बारे में सपने में भी नहीं सोचा था जिसमें उसने अपनी दादी के साथ नए साल की खुशियों में प्रवेश किया था।